राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धनी कारेक्रमों की शंखला क्या है हमारे चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर भूगोल शिक्षण के कारिक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तुत है उच्चतर माध्धमिक कक्षा के छात्रों हे तू एक वारता वारता का यह कारिक्रम NCERT दोरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत, लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्शक है विकास नियोजन नियोजन क्रियाओं के क्रम तथा अनुक्रम को विकसित करने की प्रक्रिया है, जिसे भविश्य की समस्याओं के समाधान के लिए बनाया जाता है नियोजन के लिए चुनी गई समस्याएं बदलती रहती हैं, पर यह मुख्य रूप में आर्थिक और सामाजिक ही होती है में एक क्रमिक प्रक्रिया होती है जिसकी कुछ अवस्थाओं के रूप में संकल्पना की जाती है भारत में नियोजन अभी तक केंद्री कृत ही है राश्ट्रिय विकास परिशद नियोजन की नीती तै करती है इस परिशद में केंद्री मंत्री मंडल, योजना आयोग के सदस्य, राज्यों के मुख्य मंत्री तथा केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्य मंत्री तथा प्रिशासक शामिल होते हैं राश्ट्रिय महत्व के विशय जैसे रक्षा, संचार, रेले आदी, केंद्रिय सरकार के अधीन होते हैं। जबकि ड्रामीन विकास की महत्वपूर्ण सेवाएं, लगुद्योग और सडकों का विकास वा परिवहन राज्य सरकार के नियंत्रण में होते हैं। अधित्तर मामलों में योजना आयोग ही कार्य नीतियां, नीतियां और कार्य क्रम बनाता है, तथा राज्यों को केवल उन्हें क्रियानवित करने के लिए कहा जाता है। राज्यों में भी नियोजन की प्रक्रिया कोई बहुत भिन नहीं होती है। राश्ट्रिय योजना संकल्पनात्मक और सैध्धान्तिक पक्षों पर विचार करती है। सभी आवश्यक्ताओं और संभावनाओं पर बल देती है, कौन से लक्षय पूरे करने हैं तथा कौन सी विधियां अपनानी हैं, इन पर विचार करती है। जबकि योजनाओं को पूरा करने का दायित्व राज्यों का होता है। इसलिए इनका स्वरूप भौतिक माना जाता है। चेत्रिय योजना का प्रादेशिक विभाजन राज्यस्तर पर किया जाता है। सम्विधान के संचोधनों के द्वारा नियोजन को स्थानी स्थर के विकास का अनिवारे अंग बना लिया गया है। अब विभिन अभिकरण, जिलों, खंडों, नगरों और गावों के लिए योजनाएं बनाती हैं। नियोजन का इतिहास स्वतंत्रता के कुछ वर्षों बाद ही भारत ने योजना आयोग की नियुक्ति करके राज्य प्रेरित नियोजित विकास की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी थी। इससे भी पूर्व सन 1936 में M. विश्वेश्वरईया ने 10 वर्षिय योजना प्रकाशित की थी। राश्ट्रिय कॉंग्रेस ने संपूर्ण भारत के लिए एक योजना की संभावनाय तलाश ने हेतु एक विशेशग्य समिति नियुक्त की थी। इस समिति का नाम राश्ट्रिय नियोजन समिति रखा गया था। समिति योजना तो पूरी नहीं बना सकी लेकिन विकास के लिए कुछ नीतियां और संदर्व तै कर दिये थे। सन 1944 में टाटा और बिडला ने बंबई योजना बनाई। इसके बाद S.N. अगरवाल ने गांधी योजना तयार की। इसके मुख्य उद्देश्य कृषी और ग्रामिन उद्द्योग का विकास था। स्वतंत्रता के बाद योजना आयोग ने 1952 में एक योजना तयार की। यह 1951 से 1956 की अवधी की प्रथम पंचवर्षिय योजना थी। भारतिये योजनाएं बहु उद्देशिय थी। ये विकास के साथ साथ सामाजिक न्याय पर भी बल देती थी। उत्तरोत्तर योजनाओं के अनुभवों के आधार पर विदियो को जाचा परखा गया। प्रथम पंचवर्षिय योजनां 1951 से 1956 विकास की प्रक्रिया प्रारंभ करने की द्रिश्टि से प्रथम पंचवर्षिय योजना में मुख्यबल समग्र विकास पर दिया गया था। इसमें ग्रामीन समुदायों पर विशेश ध्यान दिया गया था। राश्ट्रीय प्रसार सेवा द्वारा ग्रामवासियों को निवेश, सेवाउं, वित और तकनीकी जानकारी दी गयी थी। विकास के बहुपक्षिय सिध्धान्त के आधार पर इसे बहुँ उद्देश्य उपागम कहा गया था। प्रथम योजना में कृषी सहित सिंचाई तथा बिजली को सर्वोच प्रात्मिक्ता दी गयी थी। सैयुक्त राजय अमरीका के टैनेसी वैली अथोरटी के आधर्ष पर बाढ़ नियंत्रण, भूमी की सिंचाई, बिजली उत्पादन, मृदा अपरदन के नियंत्रण और मचली पालन को प्रूत्साहन देने के लिए योजनाय प्रारंभ की गई थी। इन योजनाओं में पंजाब और हर्याना के लिए भाकडा नांगल, बिहार के लिए कोसी, जारखंड और पश्चमी बंगाल के लिए दामोदर घाटी पर योजना तथा उडीसा के लिए हीरा कुंद योजनाय शुरू की गई थी। जारखंड के सिंदरी में उर्वरक बनाने का पहला कारखाना लगाया गया था। इस सब के बावजूद बहु उद्देश्य विधी को अधिक सफलता नहीं मिली। तथा बाद की योजनाओं में इसके स्थान पर खेत्रिय विधी को अपनाया गया। द्वित्तिये पंचवर्षिये योजना 1956-1961 इस योजना में विकास के एक ऐसे प्रतिरूप को प्रोचसाहित किया गया जिससे भारत में समाजवादी समाज की स्थापना हो सके। इसके मुख्य उद्देश थे। पहला राष्ट्री आय में 25 प्रतिशत की वृद्धी। दूसरा आधार भूत तथा भारी उद्द्योगों के विकास पर विशेश जोर देते हुए तीवर उद्द्योगी की करण। तीसरा रोजगार के अवसरों का विस्तार और चोथा असमानताओं में कमी। इस योजना में आधार भूत और भारी उद्द्योगों के विकास पर विशेश बल दिया गया। यही नहीं इसी योजना में देश के विकास में सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका को भी परिभाशित किया गया। इस योजना के मुख्य उद्देश थे। पहला राष्ट्रे आई में तेजी से व्रिध्धी करना। दूसरा खाद्याननों में आत्म निर्भरता प्राप्त करना तथा क्रिशिय उत्पादन बढ़ाना। तीसरा आधार भूत उद्द्योगों का विस्तार करना। चौथा रोजगार के अफसरों का विस्तार करना। पांचवा आई और संपत्ति में वायक्तिक तथा प्रादेशिक विशमता को घटाना। तीसरी योजना की उपलब्धियां बहुत निराशाजनक थी। योजना के उद्देश्य पूरे ना हो सकने के कारण ये थे। मानसूनी वर्षा में देरी, 1965 का भयंकर सूखा, 1962 में चीन के साथ तथा 1965 में पाकिस्तान के साथ युद्ध। विदेशी रिण की अनुपलब्धता और कठोर प्रशासनिक नियम तथा कार्य प्रणालियां। 1964 से 1965 में खाद्यान्नों का उत्पादन आट से नो करोड तन था, जो एक रिकॉर्ड था। लेकिन दूसरी ही वर्ष यह उत्पादन घटकर केवल साथ दशमलव दो तीन करोड टन ही रह गया। केवल अद्योगित क्षेत्र में ही तीसरी योजना की महत्वपून उपलब्धियां थी। दूसरी योजना की तुल्ला में इस योजना की उपलब्धियां अच्छी नहीं थी। अभी आप सुन रहे थे ये वारता वाची का थी सुनीता चौहान विशे संयोजक प्रोफेसर रामजन शर्मा, विशे संपादन आरपी मिश्र, आलेक, एसकी शर्मा, नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रसुती वंदना अरिमर्दन